तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और अपने घर में सेफ होंगे तो फ्रेंड्स आज मेरा टॉपिक जहें मल्चिंग को लेकर के हैं क्योंकि इस समय गर्मी बहुत हो रही है तेंपरेचर काफी बढ़ गया है तो मैंने सुचा कि चलिए आज मल्चि मल्चिंग के क्या फायदे होते हैं मल्चिंग के कौन कौनसे तरीके होते हैं ऐस टॉपिक को लेकर मैंने शूचा कि आपसे शेयर कर लूब और डिसकष कर लूब तो चलिए प्रेंड्स मलचिंग आप उपरी सता को गर्म से बचाएं और जो इसके अंदर माइक्रोब्स नेचरल होते हैं वह भी गर्म की ओजा से मर जाते हैं ताकि इसमें फर्टिलाइजर जो एक नैचरल तरीके से मिलती रहती है तो वह भी निश्ट हो जाती है अगर मिट्टी उसकी सता ड्राइ हो जाती है जैसे कि केच्व अगेरा है वह थंड में रहना पसंद करते हैं तो जब आपकी मिट्टी ड्राइब हो जाएगी आप नेट भी लगा लेते हैं अगर इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि अगर हम इसका उपाय ना करें तो बिल्कुल उपर सता जहें बिल्कुल जा सकती हो जाता है उसे जन्याद्टी हो जाता है उसे नैशारल लगा म fiscal कर ब tech वह भी नहीं बन आन पाती है तो इससे हमारी प्री तरह से अफ द जाता है तो इन सब बचाव कर सकते अच्छ समय है मल्चिंग हमें इसलेख पर गमले की आपनार मॉइस्टर है और मुल्चिंग करने के लिए इसी पहले अच्छे का टाहिए पर गमले की और थीम पर मुल्चिंग कर देते हैं यह देखिए यह इतने तरीके हैं, पहले सहे लेँजें सुखी पतीया जो टाटके बोरे होते हैं, उनसे कर सकते हैं, कॉकोस, कमपोर, बढ़ी बाएं, आप टर्टिल वायन लगा, तो इस तरह से मल्चिं की जा सकती तो अपको क्या दिखाते हैं, कि आपने गुड़ाई कर लिए मल्चिंग कर लिए बढ़ाई के लिए अग्ते हैं, मैं आपको अधासे नेगा कर लेह बाएं, जब पहले बुराई कर लें और इसमें जब मल्चिंग कर देते हैं तो जो यह हमारी वीर्स वगरा निकलती है जब अंगली खरप्वार इसको बोलते हैं उससे भी बचाओ हो जाता है तो जो बीर्स वे जब देते हैं और एनर्जी लेती है पेड़ों की एक्स्ट्रा जो होती है उनसे भी अगर हम मल्चिंग कर देते हैं तो यह देखिए स्पैग्नम मॉस है अब हम क्या करते हैं दो तीन इसकी जहे ऐसे लेयर जहे लगा देते हैं यह देखिए अब यह हमारा बिल्कुल पौधा सेफ हो गया है अब हम जो पानी डालेंगे वह इसमें मेंटें रहेगा बरकरार रहेगा और इसके अंदर जो माइक्रोब्स की केच्वे वगारा है वह भी नैच्रल जहें जिन्दा रहेंगे और अपनी प्रक्रिया करते रहेंगे पर्टिलाइजर की जो जो मारे नैच्रल नाइटोब्स होते हैं वो मर्ग डाई हो जाते हैं तो यह हमने जहें मल्चिंग कर दी यह देखें यह मल्चिंग हो गई अब इसमें हम पानी डालेंगे तो यह जो इसका मॉइस्चर है वो मेंटें रहेगा तो मल्चिंग के फ्रेंड्स बहुत सारे जो भी हम फर्टिलाइजर वगरा डालते हैं यह पूरी तरह से पौधों को नहीं मिल पाता है वीड्स ही उसके अनर्जी सख कर लेती है तो हमारी वीड्स भी नहीं निकलती है और माइक्रोज भी जो नेच्रम माइक्रोब्स की प्रक्रिया होती है वो भी अच्छी चलती र प्रक्रोप में भी कार्य करती है राइस हस्क जिसको चावल को भूसी कहते हैं दफ्ती जाल सकते हो और सबसे अच्छा तरीका कुछ भी ना मिले तो आपकी जो पेड़ पादों की पेड़ को पतियों की पाती होती है अच्छी जह होता है और इन्हें आप जहें आप जहें पिस्ट पिस्ट लेयर बना दें और इसकी बाद में दो प्रकार की होती है एक और गनीकतर हैं ऑल्लोग तरीके से कर दें प्र curricular करते हैं इन गार्चा तरह में पार्टेडसे स्वह पाए क्योंक्तर स्वह मतलब którego ब शुच्क बालब उप्रकोंकर देतर, बैंप साथ और दि रखने की छंता होती है आप सॉक्स ले लिजे ये कॉटन के हैंकी ले लिजे ये देखिए टॉवल हैंकी ले लिजे इन सब को आप जहें इस तरह से कर दीजे और इसमें पानी डालकर कि तर दीजे तो यह आपका एक दो दिन मॉईस्च्र मिंटें रहेगा इस तरह के कपड़े बहुत सारे होते हैं मारे बैंड्स होते हैं जो बिकार हो जाते हैं वह आप मल्चिन के काम में यूज कर सकते हैं इस तरह से पूरा डारेक्ट आप को अ यहां पानी अरन के लिएक आपम में नहीं लगते हैं आप आप जाप चेतलय वाईर आ यह आपके कैसंतर्ग इंकी आतिकन क्रापश को यह जाइक जड़ भी बालकी नी डिल्क्illon 1 को और बारीक को चेत नहीं पहुंस्त हैं तो यह हम आपको घर आपकृ अपश्थिए ह पेपर और टाट कायों को बोरे होते हैं यह को आप बोल होल कर लें पाट लें और बस इसे करके लगा दें तो यह आप जह देखें इस तरह से आप गूंली में अच्छा तरीका है मल्चिंग का तो फेंड्स यही मैंने आपको जांकारी देनी चाहिए यह संगे ही मल्चिंग इस समय बहुत कारगर है पौद हमारे पाओधों के लिए घ्रमी चाहिए और इसके कई असानी से की जा सकती हैं और हम आपने गर्मीयों में भी व्य वास्से उसमय को अराम से बचा सकते हैं तो प्लीज इस चीज ग Igimana आप जह जब भी Adapt खरीघ्ट और मैं आपको कुछ जहां ग्जाम्पल भी दिखा देती हूँ तो आप इससे तरह से बचाओ कर सकते हैं तो इस प्रेंट्स आपको मैंने मल्चिंगे बारे में ज्यादा तर करके सभी चीजे बता दी हैं और उमीद करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजेगा मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा मेरे चानल को और अइकन बटन पर प्रश जरूर कर दीजेगा ताकि नोटिकेशन आपको लगता दा मिलती रहे तो इसके साथ मैं चलती हूँ फिर आप से मिलती हूँ कुछ नया लेकर कुछ निया टापिक के साथ ओके बाई बाई टेक केर हापी वाड़ देंगे